हेलो विवर्ट्स अन्बॉक्स इडियो में आप सबका स्वागत है और मैं हूँ इम्रान आज इस वडियो में मेरे पास जो डिवाइज है काफी शांदार डिवाइज है ऑपो ए 12 जी हा इस फोन में आपको दो वेरेंट दखने को में लगा 3GB RAM 32GB Storage या फिर 4GB RAM 64GB Storage और दो कलर म फोन अवालेबल है ब्लेक एंड ब्लू अगर बॉक्स कुछ इस तरीके से नज़र आता है और बहुत ही ज्यादा अच्छा इस स्पेसिफिकेशन के साथ में आता है जैसिक 6.22 इंचेस का यहाँ पे HD प्लास वाडर डॉप स्किन है AI ड्रियल रियर कैमरा 4230 मिलियंपेर का ब 6.22 इंचेस का यहाँ डिस्पले है 4230 मिलियंपेर का बेटरी 165 ग्राम इस फोन का वजन होगा और बाकी फोन को देखेंगे चलिए इससे पहले इस फोन को करते हैं अन्बॉक्सिंग और अगर मने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिया गए रेड कि उनको जरूर दबाईए ताकि आने वाले वीडियो के न्यूटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचे चलिए इस फोन को ब्लेड से करते हैं अन्बॉक्सिंग जैसे कि मैं हमेशे करता हूँ अन्बॉक्सिंग ब्लेड से और यहाँ इसका जो शिल है से हमने कर दिया है चलिए देखते हैं यहाँ पर देख सकते हो इसके अंदर आपको यहाँ पर एक बड़िया से कीस कोवर यहाँ पर सीम एजिक्टोर टूल और बाकी यहाँ पर ओपो की तरफ से कुछ यॉरंटी कार्ड और डोकुमेंडेशन और यह जो कोवर है यह आपको यहाँ पर दिया गया है और ट्रेंस्पारण कोबर बाकी से फोन में आप कुछ सरी के से प्रोडेक्शन के साथ में ओपो एट्वेल देखने को मिलता है और बाकी यहाँ पर इस फोन में आपको एक एडॉप्टर दिया गया है यह यह टेन वोट चर्जिंग सपोर्ट वाला और इसमें आपक डिजाइन के साथ ओपो एट्वेल ओपो ने लॉंच कोया है यहाँ पे लुक्स और डिजाइन के मामले में बहुत ही ज्यादा अट्राक्टिव फोन लग रहा है पीछे के दरफ देख सकते हो डायमन का डिजाइन के साथ में आता है यहाँ पे ड्वेल रियर केमरा रिफ्ल जादा कम चांसे होगे क्योंकि ग्रीब डिजाइन के साथ आपको यह ओपो एट्रियल देखने को मिलता है तोड़ा से कर्व डिजाइन के साथ में भी आता है और खासकर करके इस फोन के खैमरा पाड़ और यहाँ पे देख सकते हो फिंगर्पिन स्केनर को जो यहाँ पे ड राइट साइड में दिया गया है और यहाँ पे देखा जाए आमें बॉलियूम रोकर और साथ इसाथ स्ट्रे नजर आता है इस फोन का जो स्ट्रे है डेफिनेटली मेरे खास ट्रिपल स्लोट होगा चलिए देखते हैं कि हाइब्रेट स्लोट है या ट्रिपल स्लोट दिया गया है ओपो एट्वेल में डेफिनली यहाँ पे दो नेनो सिम एंड माइक्रो एसडी कार्ड लगा सकते हो आप टू टू फिफ्टी सिक्ट बी तक बाकी यहाँ पे आपको पावर वजन दिया गया है राइट साइड में ऑवराल बात करें इस फोन की लुक्स डिजाइन को बिल्क आरड़ी आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके जरूर बताईये एक यह जो कलर है आपको ब्लू कलर में काफी ज्याद इंडरस्टिंग लग रहा है वह से में फॉन अवालेवल है लेकिन मेरे खायल से यह जो ब्लू कलर है डेफिनिल आप इसे चूज़ जरूर की दीजिएगा और वीडियो देखने के बाद अपने दुस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शियर कीजिएगा यहां पर हमने सेटप को अल्मोस सेट कर दिया है काफी सारा एप्लिकेशन का यहां पर इंस्टॉल करने के लिए कह रहा है बाकी यहां पर कलर ऑप्रेडिंग स शिर्म है और इस सिक्स का इसमें इस्तिमाल किया गया है इस फोन का दिस्पै काफी शांदार डिस्प्ले कर देख सकता है बृटि बहुत ही ज्यदा पंची है बाकी ऐस फोन का जो डिस्प्ले साइज === सज्वर में वाटब्र द्रॉप सकीन के साथ में IPS LCD दी प्लास के मामले में जो इस डिस्प्ले के साथ में आपको एक्स्प्रियंस मिलेगा डिफरेटली काफी अच्छा होगा ऑप एट्यू आइन है और बाकी इसमें आपको जो स्किन टू बोड़ी रिश्यो देखने को मिलता है 82 परसंट है यानि ओवरल देखा जाए ओपो एट्वेल में प्राइस के हिसाब से सही डिस्प्ले डेफिरेटली कही न कहीं दिया गया है अगर बात को इस फोन की परफॉमेंस को लेखर तो इसमें आपको दो वेरियंट में आपको फोन देखने को मिल जाएगा बाकी इसमें आपको जो यहाँ पर आपको 6.1.2 मिलता है एंड्रोइड वर्जन यहाँ पर 9 का इस्तेमाल किया गया है और जो इसमें आपको चिपसेट दिया गया है मेडियाडेख हिलियो P35 का चिपसेट यानी 3GB RAM 32GB स्टोरेज या फिर 4GB RAM 64GB स्टोरेज मेडियाडेख हिलियो P35 का उक्रकोर पसेसर साथी साथ एंड्रोइड 9 और कालर अप्रेजिंग सिस्टेम 6.1.2 के साथ में डेफिनेटली काफी अच्चा performance इसमें आपको देखने को मिलेगा speed के मामले में कोई भी डेफिनेटली इशु नहीं रहने वाला है और gaming के मामले में भी average आपको यहाँ पर पर्फॉफॉमेंस देखने को मिलेगा बेकप देदेगा वही अगर बात करूं गेमिंग एक्सपिरेंस को लेकर पबजी जैसे गेम के लिए फोन कैसा होगा डेफिनेटलि यहाँ पर प्राइस के हिसाब से जो भी यहाँ पर पुफॉमेंस आपको मिलेगा अच्छा खासा देखने को मिलेगा लेकिन आप प्राइस क दोनों ही आलमोस्त यहाँ पर हमने सेट कर दिया है अब चलिए इसका टेस्ट करते हैं यहाँ फिंगर्प्रिंट स्कैनर देख सकते हो काफी फस्ट काम कर रहा है और यहाँ पर जो आपको फिंगर्प्रिंट स्कैनर का डिजाइन है मुझे काफी अच्छा लगा राउंड शेप में आपको यहाँ पर डिजाइन देखने को मिलता है, बाकि Face Unlock भी काफी तेजी तरीके से काम कर रहा है, यानि Fingerprint Scanner और Face Unlock स्लो नहीं होगा, First यहाँ पर डिफरेंटली काम करेगा, और चलिए इस फोन की केमरा जो लेकर बात करता हूँ, इस फोन का जो प्राइमरी केमरा है, वो यहाँ पर 13 Megapixel का एक प्राइमरी केमरा दिया गया है, जिसका Aperature F2.2 के साथ में आता है, और जो दूसरा केमरा है, सिगंडरी केमरा, वो की एफेक्ट के लिए है, 2 Megapixel का है, Aperature F2.4 के साथ में आता है, जो Front Facing केमरा है, तोड़ा सा कमी, इसमें आपको देखनों को हो सकता है, 5 Megapixel का Front Facing केमरा देखनों को मिलता है, जिसका Aperature F2.4 का इस्तेमाल किया गया है, यानि कुछ फोडूज यहाँ पर क्लिक करेंगे, और देखेंगे कि केमरा क्वालिडी कैसा है, यहाँ पर देखेंगे 5 Megapixel का Front Facing केमरा है, लेकिन जो यहाँ पर केमरा रिजूलिशन है, मैं कहूंगा काफी बहतरीन है, यहाँ पर OPPO की तरफ से दिया गया है, और OPPO के खास करके जो केमरा होता है, काफी अच्छा होता है, और वही आपको यहाँ पर 5 Megapixel में भी काफी बढ़िया यहाँ पर केमरा परफॉमेंस आपको OPPO A12 में दिखाए रहा है, और केमरा के मामले में मुझे फोन काफी अच्छा लग रहा है, जब यहाँ पर कुछ फोडूस मैंने क्लिक किया है, मुझे नेचरल फोडूस यहाँ पर दिखाई दे रहा है, और डीटेल बहुत ही अच्छा खासा है, यहाँ पर जो प्राइमरी केमरा है देख सकते हो, 13 Megapixel का प्राइमरी केमरा है, डेलाइट में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया परफॉमेंस दे रहा है, और जो लॉलाइच परफॉमेंस होगा, वो एवरेज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, और पो एट्वेल में, बाकिस मेरी यार केमरा के फोडूस काफी सारा मैंने यहाँ पर क्लिक क्या है, और यहाँ पर देख सकते हो, बहुत ही बड़िया डेफिनेटली इस फोन का केमरा है, एकस्पिक्ट से भी ज्यादा अच्छा है डेफिनेटली, जो यहाँ पर देख से थार्डिन ब्लस तो मेगापिक्सिल का फोडूग्राफी प्रोवाइड कर रहा है, और अच्छा मुझे लगा, वैसे में इस फोन का केमरा को लेकर आपको क्या कहना है, निच्छे ज़रूर कॉमेंट करके बताईएगा, अब चलिए बात कर लेते इस फोन की प्राइस को लेकर, जो इसमें आपको 3GB RAM and 32GB Storage Variant देखने को मिलेगा, जिसमें 6.22 इंचेस का डिस्पले है, 4230 मिलियंपेर का बेटरी, AI Dual Rear Camera, Fingerprint Scan and Face Unlock, में डेने के लिए P35 का OctaCore Processor और लुक्स डिजाइन के मामले में भी बहुत ही खास डिवाइस मुझे लगा, प्राइस के हिसाब से मुझे ये काफी ज्यादा अच्छा फोन लगा, विसे में आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके जरूर बताईए, तो यही ता OPPO A12 का अन्बॉक्सिंग इस फोन के बारे में, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा, तब तक के लिए बाइबाइ, ठेक केर और एंड जैहिन,